Hello, I am Sumit Kadel और आज मैं रिव्यू करूंगा Thalapathy Vijay और विजय सेतुपति की मास्टर। दोस्तों, आज मैंने मास्टर देखी है तमिल लैंग्वेज में विथ इंग्लिश सबटाइटल्स। मुझे तमिल फिल्में, तेलुगु फिल्में या कोई भी रीजनल फिल्में उनकी ओरिजिनल भाषा में देखना ज़्यादा पसंद है, क्योंकि उसी में मज़ा आता है। उनकी जो एक्टर्स की ओरिजिनल वॉइस होती है, ओरिजिनल डायलॉग्स होते हैं, एक पूरा फील ओरिजिनल होता है और सबटाइटल्स के साथ देखने में थोड़ी दिक्कत होती है, लेकिन मज़ा आता है क्योंकि उसका इम्पैक्ट बहुत बेसी होता है। डबिंग में देखने में मुझे खास करके मज़ा नहीं आता। तो ये बात करते हैं कि Master movie कैसी है। Friends, Master movie is a Thalapathy show all the way. It's a good one time watch and good entertainer. काफ़ी एंटरटेनिंग मूवी है ये और देख के मज़ा आता है। इसका प्लस पॉइंट्स क्या है दोस्तों? इसका प्लस पॉइंट्स है Thalapathy Vijay की एक्टिंग। बहुत ही शानदार एक्टिंग की है। थोड़े अलग अंदाज में लोकेश कनगराज ने Thalapathy Vijay को मास्टर में पेश किया है। ये थोड़े अनयूजुअल जो उनकी एक्टिंग है वो आपको इस फिल्म में देखने मिलेगी। इनकी जो मैनरिज्म्स है, इनकी जो स्टाइल है, डायलॉग डिलीवरी है, वो काफ़ी मज़ेदार है और देख के बहुत मज़ा आने वाला है आप सबको। It's a badass acting, बहुत ही शानदार एक्टिंग की है। सेकंड प्लस पॉइंट है इसका ब्रिलियंट बैकग्राउंड स्कोर। दोस्तों, अनिरुद्ध ने इसका बैकग्राउंड म्यूजिक दिया है और फिल्म का म्यूजिक दिया है, जो कि दोनों शानदार है। इस फिल्म का बैकग्राउंड म्यूजिक इस फिल्म की जान है, इस फिल्म की सोल है और इम्पैक्ट को बहुत अलग लेवल पे लेके जाता है इसका बैकग्राउंड स्कोर। विजय सेतुपति और विजय ने बहुत ही कमाल की एक्टिंग की है और दोनों के कन्फ्रंटेशन सीन्स बहुत ही लाजवाब है। जब जब ये बड़े पर्दे पे एक साथ आते हैं, you can expect fireworks, you can expect whistle blowing dialogues. बहुत ही शानदार एक्शन सीन्स दिखाए गए हैं इन दोनों के बीच में। इन दोनों की एक्टिंग जब एक साथ आप बड़े पर्दे पे देखते हैं तो बहुत ही मज़ा आता है और ये एक बहुत ही मेजर हाईलाइट है इस पिक्चर का। दोस्तों, इसका जो फर्स्ट हाफ है वो थोड़ा स्लो स्टार्ट होता है, लेकिन इसका फर्स्ट हाफ इस फिल्म का सबसे अच्छा पॉइंट है। इसके फर्स्ट हाफ में बहुत अच्छे अच्छे एक्शन सीन्स हैं, बहुत अच्छे अच्छे कन्फ्रंटेशन सीन्स हैं और इसका जो इंटरवल पॉइंट है वो मैग्निफिशेंट है। बहुत ही लाजवाब इसका इंटरवल पॉइंट है जो आपको ताली बजाने पे मजबूर कर देगा। तो दोस्तों, ये इसके प्लस पॉइंट्स है मास्टर फिल्म के। इसके वीक पॉइंट्स क्या है दोस्तों? इसके वीक पॉइंट्स ये है कि लोकेश कनगराज का जो डायरेक्शन है वो इसका सबसे बड़ा वीकेस्ट पॉइंट है। इन्होंने जो स्क्रीन पे लिखी है वो काफ़ी स्लो है। Second half is very slow and quite boring. Climax भी देख के आपको मज़ा नहीं आएगा। अगर आपने लोकेश कनगराज का कैथी फिल्म देखी है तो आप मास्टर देख के डिसअपॉइंट होंगे। उन्होंने वैसा डायरेक्शन नहीं किया जो उन्होंने अपनी पिछली डायरेक्टोरियल कैथी में किया था। दोस्तों, इसका लॉन्ग ड्यूरेशन इसका एक और माइनस पॉइंट है। तीन घंटे की पिक्चर है, कम से कम आधा घंटा इसको शॉर्ट होना चाहिए था तो देख के और मज़ा आता।
दोस्तों overall Master is a good entertainer. अगर आप विजय के फ़ैन हैं, विजय सेतुपति के फ़ैन हैं, तो आपको ये देख के बहुत मज़ा आएगा। अगर आप आ, कुछ और एक्सपेक्ट कर रहे हैं, कैथी जैसा कुछ कमाल एक्सपेक्ट कर रहे हैं, तो ये फिल्म आपको डिसअपॉइंट करेगी। First half excellent, second half इसका स्लो और मीडियोकर है। Overall Master is a good entertainer जो कि बॉक्स ऑफिस पे काफ़ी अच्छा बिजनेस करेगी, खास करके तमिलनाडु में। आपको बता दूं इसकी ओपनिंग आज 100% लगी है तमिलनाडु में और बहुत ही अच्छा कलेक्शन इसका डे वन पे आएगा। लगभग 15 से 20 करोड़ का इसका डे वन कलेक्शन आएगा। ये कल हिंदी में रिलीज होगी all over India Vijay the master, और मैं कोशिश करूंगा कि मैं हिंदी वर्जन भी इसका देख के आप लोगों को बताऊं ये फिल्म कैसी है। मैं देता हूं मास्टर को 3 star out of 5। I give 3 stars to Master out of 5 and it's a one time watch entertainer which is full of massy dialogues, good action scenes and exceptional acting by Vijay Sethupathi and Vijay. Go for it.